नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस रोजगार समाचार में। बिहार स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत राज्य के चिकित्सा महाविद्यालय और अस्पतालों में superspeciality विभाग के अंतर्गत सहायक प्राध्यापक आते हैं। इन सहायक प्राध्यापक यानी assistant professor के कुल 220 पदों पर रिक्ति आई है। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा इस भर्ती को लेकर नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। आवेदन की तिथि भी घोषित की जा चुकी है। आवेदन प्रक्रिया 17 जनवरी 2024 से ही शुरू है। ये आवेदन 28 जनवरी 2024 तक चलेंगे। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट bpsc.bih.nic.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती के लिए उम्मीदवारों से आवेदन शुल्क के रूप में सौ रुपये लिए जाएंगे। हालांकि जो उम्मीदवार अपना संबंध एस सी एस टी से रखते हैं या बिहार की महिला उम्मीदवार हैं या दिव्यांग उम्मीदवार हैं, उनसे आवेदन शुल्क के रूप में पच्चीस रुपये लिए जाएंगे। उम्मीदवार अपना आवेदन शुल्क ऑनलाइन माध्यम से ही करेंगे। जो उम्मीदवार ऑनलाइन माध्यम से निर्धारित शुल्क देंगे, आवेदन उन्हीं के स्वीकार किए जाएंगे। आइए अब हम जानते हैं इन पदों पर भर्ती के लिए उम्मीदवारों की क्या शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए। तो जिन भी उम्मीदवारों ने विशेष विषय में पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री और डीएम या डीएनबी यानी superspeciality अथवा पाँच वर्षीय एमसीएच डिग्री या पाँच वर्षीय डीएम डिग्री प्राप्त की है, उन्हीं के आवेदन लिए जाएंगे। वहीं यदि आयु सीमा की बात करें तो जो अभ्यर्थी सामान्य वर्ग से हैं उनकी अधिकतम आयु 45 वर्ष रखी गई है। हालांकि अनारक्षित महिला, पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 48 वर्ष है। वहीं एससी एसटी से संबंध रखने वाले उम्मीदवारों की अधिकतम उम्र 50 वर्ष निर्धारित की गई है। चलिए अब बात करते हैं उम्मीदवारों को दिए जाने वाले वेतन के बारे में। तो जिन भी उम्मीदवारों का चयन इस भर्ती के माध्यम से किया जाएगा उन्हें पंद्रह हजार छह सौ रुपये से लेकर उनचालीस हजार सौ रुपये हर महीने दिए जाएंगे। यह वेतन आपको लेवल ग्यारह के अनुसार और ग्रेड पे छह हजार छह सौ रुपये के मुताबिक दिया जाएगा। यदि बात करें उम्मीदवारों के चयन प्रक्रिया के बारे में तो assistant professor के पदों पर उम्मीदवारों का चयन उनके शैक्षणिक योग्यता के आधार पर मेरिट लिस्ट के जरिए किया जाएगा। हालांकि इन मेरिट का निर्धारण कैसे होगा, इससे संबंधित अधिक जानकारी आप इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर ले सकते हैं। आइए अब अंतिम में जानते हैं इन पदों के लिए उम्मीदवार आवेदन कैसे करें। तो आवेदन करने से पहले आपको सलाह दी जाती है कि एक बार आप इसकी अधिसूचना को जरूर पढ़ लें, उसके बाद ही आवेदन की प्रक्रिया शुरू करें। अधिसूचना लिंक और आवेदन लिंक दोनों ही हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रखा है, आप यहां से भी डायरेक्ट जा सकते हैं। फिर इसके आधिकारिक वेबसाइट के होम पेज पर आते ही सबसे पहले मांगे गए कुछ जानकारी देने के बाद खुद को रजिस्टर्ड कर लें। फिर आवेदन प्रक्रिया के दौरान मांगे जा रहे सभी जरूरी जानकारियों को भर दें। उसके बाद अपने सभी शैक्षणिक डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर दें। आवेदन शुल्क देने के बाद अपने फॉर्म सबमिट कर दें। आपके आवेदन पूरे हो जाएंगे। आज के लिए फिलहाल इतना ही। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।